So hello everyone, welcome back to another new video. आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए, अगर आप लोग onpassive में ज्वाइन हुए हो, क्योंकि इस वीडियो पे मैं आप लोग को बताऊंगा onpassive में o mail account कैसे क्रिएट किया जाता है। मैं आप लोगों को लाइव स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनका omail account create नहीं हो पा रहा है किसी रीज़न से, तो वो भी ये वीडियो ज़रूर देखें। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो देखने के बाद आप भी इजीली जो है o mail account create कर पाओगे। O mail account create करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आने वाले टाइम पे जब OBS लॉन्च होंगे तब हमें o mail account के थ्रू ही लॉगिन करना पड़ेगा, और ऑल्सो ऐसे बहुत सारे काम होंगे जहाँ पे हमें o mail account की आवश्यकता होंगे। तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक जरूर देखिए। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। O mail account create करने के लिए सबसे पहले आपको onpassive के बैक ऑफिस यानी कि ofounders के वेबसाइट पे लॉगिन करना होगा। तो गूगल पे जाके आप ofounders सर्च करोगे तो आपको सबसे पहले ofounders.net का ऑफिशियल वेबसाइट दिख जाएगा। उसी पे जाके आपको ओपन करना है एंड आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड देके आपको लॉगिन करना होगा। ऑल्सो वेबसाइट का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन पे भी डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली ओपन भी कर सकते हो। तो सिंपली आपको ofounders.net के वेबसाइट को ओपन कर लेना है। तो ओपन करने के बाद कुछ नोटिफिकेशन आएगा, इसको आपको ओके कर देना है। यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है। तो मैं सिंपली अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करता हूँ। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको शो होने लगेंगे। आपको लेफ्ट साइड पे एक आइकन मिलते हैं, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन खुल के आ जाता है। आपको सिंपली यहाँ पे omail के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। omail पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसे पेज आ जाएंगे। आपको सिंपली नीचे तरफ स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे दो आपको बॉक्स दिखते हैं, दोनों बॉक्स पे आपको सिंपली टिक करना है। टिक करने के बाद आपको सिग्नेचर पे अपने नाम डालना है, जो भी नाम आपका है, और उसके बाद एक्सेप्ट पे क्लिक करना होगा। तो मैं अपने नाम डाल के एक्सेप्ट पे क्लिक कर देता हूँ। एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा पेज आपके सामने आ जाता है। यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से आपको समझना है, क्योंकि मैक्सिमम लोग जो यहीं पे गलती करते हैं, जिसकी वजह से उनका o mail account successfully create नहीं हो पाते। तो यहाँ पे सिंपली आपको अपना यूनिक यूज़र नेम क्रिएट करना होता है। जो नाम यहाँ पे आप डालोगे वो बिल्कुल यूनिक होना चाहिए। सेम नाम जो है दूसरा किसी ने नहीं डाला होगा, ऐसा नाम आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। तो यूज़र नेम क्रिएट करते वक्त आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, जो यूज़र नेम यहाँ पे आएगा या फिर आप डालोगे वो पूरा जो है स्मॉल लेटर्स का होना चाहिए। और अपने नाम के साथ एक दो डिजिट आप डाल दोगे तो वो यूनिक हो जाएगा और इंस्टेंटली आपका क्रिएट भी हो जाएगा अकाउंट। ठीक है, तो मैंने कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे अपना रखा हुआ है यूज़र नेम। आप भी कुछ ऐसा रख सकते हो, अपने नाम के साथ दो चार डिजिट आप ऐड कर दोगे विदाउट स्पेस, ठीक है, तो आपका अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगा। नाम के साइड पे आप देखोगे तो at the rate of o mail dot A I है, ठीक है, तो ये एक तरीके से ईमेल अकाउंट के तरह ही है, ठीक है। ईमेल अकाउंट पे रहता है at the rate of Gmail dot com और यहाँ पे जो है at the rate of o mail dot A I का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ नाम पे आपको अपना नाम डालना है विद डिजिट, तो वो यूनिक हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
तो जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, आपका नाम अगर यूनिक होगा तो एक बार पे ही आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। और अगर आपका नाम दोबारा हो जाता है, मतलब कोई भी सेम नाम यहाँ पे डाला हुआ होगा, तो आपको यहाँ पे एरर आएगा, फिर से आपको अपना यूज़र नेम क्रिएट करना होगा। तो मेरा यहाँ पे देख सकते हो मेरा omail account successfully create हो चुका है। आपका भी सेम टू सेम ऐसा ही मैसेज आ जाएगा omail account create होने के बाद, ठीक है। और अभी गो टू इनबॉक्स के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो जीमेल अकाउंट के तरह फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो सिंपली गो टू इनबॉक्स पे क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेंगे और onpassive के तरफ से यहाँ पे आपको एक welcome email भी रिसीव हुआ होगा। तो जैसे जीमेल अकाउंट पे होते हैं, किसी को हम ईमेल सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं और भी बहुत सारे फीचर्स रहते हैं जीमेल अकाउंट पे। तो सेम टू सेम यहाँ पर भी बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। कैसे omail account यूज़ करना है इसके रिगार्डिंग मैं बाद में आप लोगों को बताऊंगा। इस video पे मैंने आप लोगों को step by step omail account create करने का process बताया है। ओके, तो सक्सेसफुली omail account create करने के बाद जैसे आप डैशबोर्ड पे बैक आओगे और उसके बाद लेफ्ट साइड पे क्लिक करके आप omail के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हमारा जो यहाँ पे ओपन हो चुका है omail account. और इस पेज पे आते ही जैसे आप omail के तरफ से जो welcome message आए हैं उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको सबसे ऊपर ही आपके omail account दिख जाएंगे। तो वो अकाउंट को आपको याद रखना है या फिर कहीं पे भी आप राइट डाउन करके रख सकते हो, क्योंकि आने वाले टाइम पे कहीं पर भी आपको omail account login करना होगा तो आप आपके omail account जो यहाँ पे ऊपर पे आपको शो हो रहा है वो और आपके onpassive के जो पासवर्ड है वो पासवर्ड दे करके लॉगिन कर सकते हो। तो I hope कि ये video आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने टीम तक जरूर शेयर करिए ताकि सभी लोग जो है omail account create कर पाए। तो आज के इस video को यहीं पे एंड कर लेता हूँ। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव video के साथ।